हेलो गाइस, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाऊँ कि हम mongodb के अंदर किसी न्यूमेरिकल वैल्यू के लिए schema वैलिडेशन रूल कैसे लिख सकते हैं। तो मैं एक कलेक्शन बनाने वाला हूँ डेमो नंबर के नाम से। ओके, तो डेमो नंबर के अंदर हमारा एक प्रॉपर्टी होगी डॉक्यूमेंट के अंदर डेटा करके, उस डेटा के अंदर हमारे पास कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं। जो ये प्रॉपर्टीज़ है वो हमारे रूल्स डिफाइन करती हैं। तो अगर आपको कोई सा भी इंटीजर, लॉन्ग, डबल, decimal कुछ भी स्टोर करना है तो खाली नंबर लिख दो। अगर आपको खाली इंट और लॉन्ग स्टोर करना है तो उनको एरे के अंदर डाल देना। मैंने पिछली वीडियो में एक्सप्लेन करा था कैसे उसको क्या करना है, तो एक बार वो वाली वीडियो भी देख लेना। और सेकंड आता है आपका मल्टीपल ऑफ, मल्टीपल ऑफ। ये मल्टीपल ऑफ क्या बताता है कि आप जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू इंसर्ट करोगे वो इस नंबर से डिविजिबल होनी चाहिए, सिंपल। फिर यहाँ पे आता है मिनिमम, मिनिमम वैल्यू आप कितनी स्टोर कर सकते हो, मैक्सिमम वैल्यू आप कितनी स्टोर कर सकते हो। अब ये एक्सक्लूसिव मिनिमम, अब एक्सक्लूसिव मिनिमम बताता है कि आप जो आपने यहाँ पे मिनिमम वैल्यू डिफाइन करी है, अगर इसकी वैल्यू एक्सक्लूसिव मिनिमम की वैल्यू ट्रू होती है तो ये क्या करेगा कि आप सिक्स स्टोर नहीं कर पाओगे। सिक्स से ऊपर ऊपर का जो नंबर होगा वो आप स्टोर कर, स्टोर कर पाओगे अगर एक्सक्लूसिव मिनिमम की वैल्यू ट्रू होती है। अगर ये फॉल्स होती है तो आप सिक्स स्टोर कर पाओगे। अब सिमिलरली एक्सक्लूसिव मैक्सिमम, अब एक्सक्लूसिव मैक्सिमम हमारा क्या है, ट्रू है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, अब इसके अंदर थर्टी से नीचे नीचे वैल्यू, वैल्यू स्टोर करनी पड़ेगी मेरे को, उससे ऊपर की वैल्यू मैं स्टोर नहीं कर सकता हूँ, सिंपल। ओके, अगर इसकी वैल्यू फॉल्स होती तो मैं थर्टी भी स्टोर कर पाता। तो मैं क्या करता हूँ अभी ना यहाँ पे आपको डबल स्टोर करवा के दिखाता हूँ, है ना। तो इस कमांड को रन करते हैं। मैंने अपना ग्राफिक कोडर वाला डेटाबेस यूज़ कर रखा है। ओके, तो यहाँ पे डी बी डॉट हमारे कलेक्शन का नाम demo number dot insert one, इसके अंदर हमारे करली ब्रेसेस, इसके अंदर हमारा डेटा लिखे हैं और इसके अंदर हमने हमारा इंसर्ट करने की कोशिश करते हैं सिक्स। ओके, तो इसमें क्या लिखा है, एक्सक्लूसिव मिनिमम। ओके, तो हम इंक्लूड कर सकते हैं सिक्स को, तो मैं सिक्स का भी इंसर्ट कर पाता हूँ। अगर मैं यहाँ पे थर्टी इंसर्ट करने की कोशिश करते हैं, चलो देखो, तो मेरे को एरर दे देगा। एरर किस लिए दिया, क्योंकि ये मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, एक्सक्लूसिव मैक्सिमम ट्रू, कि मेरे को थर्टी को इंक्लूड नहीं करना, बिल्कुल भी नहीं करना। ओके, अगर मैं यहाँ पे सपोज कर लेते हैं मेरे को यहाँ पे ना ट्वेंटी एट स्टोर करना है, तो ये भी फेल हो जाएगा। क्यों फेल हो जाएगा, क्योंकि ट्वेंटी एट तो थ्री का मल्टीपल है ही नहीं, इस वजह से फेल हो जाएगा। ओके, तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।